गलातियों अध्याय तीन और उसका चौदह आयत हम आपके लिए पढ़ना चाहेंगे। आप वहां पर देखिए, गलातियों की किताब नए नियम में जाइए, पौलुस प्रेरित की पत्री है वहां पर, और वहां चौदह आयत को हम पढ़ेंगे। यह इसलिए हुआ कि इब्राहिम की आशीष, अब्राहम की आशीष मसीह यीशु में अन्य जातियों तक पहुंचे। बोलिए, अब्राहम की आशीष। सब लोग बोल रहे हैं अब्राहम की आशीष अन्य जातियों तक पहुंचे, और हम, बोले, और हम विश्वास के द्वारा उस आत्मा को प्राप्त करें जिसकी प्रतिज्ञा हुई है। सुनना है जरा भाई, आज अब्राहम की आशीष, हेलो, परमेश्वर ने उत्पत्ति बारह अध्याय में अब्राहम को आशीष दिया। क्या दिया उसे? कौन सी आशीष हम उसे देख पाएंगे, हम उसे देखेंगे, ये आपके लिए है। उत्पत्ति बारह अध्याय वचन एक से हम पढ़ेंगे, दो से पढ़ लेते हैं। क्या आशीष है? मैं तुझसे एक बड़ी जाति बनाऊंगा। इसका मतलब परमेश्वर के राज्य में कोई भी, कोई बहन बांझ नहीं रहेगी। और तुझे आशीष दूंगा, तेरा नाम बड़ा करूंगा। आप आमीन बात बोलकर रिसीव कर सकते हैं। आज तो आशीषों का दिन है आपके लिए यीशु के नाम में, क्योंकि आप वेदी के निकट ईमानदारी से बैठे हो, इसलिए। आशीषों की पहली कड़ी में मैं आपके सामने पढ़ता हूं, मैं तुझसे एक बड़ी जाति बनाऊंगा, तुझे आशीष दूंगा, तेरा नाम बड़ा करूंगा, तू आशीषों का मूल होगा। और वचन तीन में लिखा, जो तुझे आशीर्वाद दे मैं उन्हें आशीष दूंगा, जो तुझे श्रापित करे मैं उसे श्राप दे दूंगा। भूमंडल के सारे परिवार तेरे द्वारा आशीष पाएंगे। बोलो, मेरे द्वारा आशीष पाएंगे। वचन चार, और फिर क्या लिखा? यहोवा के इस वचन के अनुसार अब्राहम चला। बोलिए, परमेश्वर के इस वचन के अनुसार अब्राहम चला और लूत भी, जो उसका भतीजा है, उसका संग चला। जब अब्राहम, अब्राहम हारान देश से निकला, उस समय वह 75 वर्ष का था। तीन, आ, यहाँ तीन, आ, दो और तीन याद रखना है। ये जो आशीष के बारे में मैंने पढ़ा, वचन दो और वचन तीन पढ़िएगा। वचन दो, मैं तुझसे एक बड़ी जाति बनाऊंगा। ये क्या कह रहा है प्रभु? ये एक आशीर्वाद है जो अब्राहम को मिल रहा है। क्या इस आशीर्वाद को आप नोट कर रहे हैं क्या? ओके। मैं तुझसे एक बड़ी जाति बनाऊंगा और तुझे आशीष दूंगा, तेरा नाम बड़ा करूंगा, तू आशीष का मूल होगा। वचन तीन में, और जो तुझे आशीर्वाद दे उन्हें मैं आशीष दूंगा, जो तुझे कोसे मैं उसे शाप दूंगा, और पृथ्वी का सारा परिवार तेरे द्वारा आशीष पाएंगे। ये, ये, ये वचन, ये, ये क्या है? अब्राहम की आशीष है। बोलिए अब्राहम की आशीष। अब चले जाइए, पौलुस क्या कहता है, गलातियों तीन अध्याय और वचन चौदह में हम पढ़ेंगे। वहां क्या लिखा है? लिखा है यह इसलिए हुआ कि अब्राहम की आशीष, हमें पता हो गया अब्राहम की आशीष, उत्पत्ति बारह अध्याय का तीन और चार में, जो तुझे आशीष दे मैं उसे आशीष दूंगा, तो पृथ्वी के कुलों में सबसे ऊंचा होगा और मैं तुझे तेरा नाम बड़ा करूंगा। ये आशीष आपके लिए दे दिया गया है। आमीन। और यहां लिखता है कि ये अब्राहम की आशीष, वो अब्राहम की आशीष जो उत्पत्ति बारह अध्याय में हमारे लिए दिया गया, वो अब मसीह यीशु में हमें कैसे मिलेगा? कैसे मिलेगा? हम उन आशीषों को कैसे प्राप्त कर पाएंगे? यह वचन ठीक समझिए, लिखा है हम विश्वास के द्वारा। कैसे? हम उस अब्राहम की जो बरकतें हैं, जो आशीषें हैं, इस नए युग में, इस अंतिम युग में जो अब्राहम को परमेश्वर ने जो प्रतिज्ञा दिया, वो आज yeshu mashi के नाम में विश्वास के द्वारा आपके लिए पूरा होगा। सुनना जरा, कैसे पूरा होगा? विश्वास के द्वारा। कौन सी आशीष? अब्राहम की आशीष। कौन, ये क्या है? ये एक प्रतिज्ञा है। पड़ोसी को बोलो ये प्रतिज्ञा किसने किया? प्रतिज्ञा किससे प्रतिज्ञा किया? अब्राहम से।
आज के समय में वो हमसे आपसे कर रहा है। अपने प्रिय दास अब्राहम से जो प्रतिज्ञा किया है, याद रखना, परमेश्वर झूठा नहीं होता, परमेश्वर भरमाता नहीं। वो एक बार बोलता है और फिर उसी पे अटल रहता है खुद भी। और अब्राहम ने आज से लगभग पाँच हजार साल पहले जो चीजें कही हैं, किससे कही हैं? परमेश्वर ने अब्राहम से कही हैं। अब्राहम को जो आशीष दे दिया गया है वो आज yeshu mashi में हमें मिलेगा। कैसे मिलेगा? वचन दिखाइए। विश्वास के द्वारा उस आत्मा को प्राप्त करो जिसकी प्रतिज्ञा हुई है। जिसकी प्रतिज्ञा हुई है। हमारे लिए एक प्रतिज्ञा दी गई है। आज हम जब प्रभु के साथ बैठते हैं तो हमारे जीवन को परमेश्वर आशीषित करने के लिए हमें एक वचन देता है, विश्वास का वचन देता है, और हम उस विश्वास के वचन को अपने अंदर बढ़ने देते हैं। पड़ोसी को बोलो, बढ़ने देते हैं, उसे बलवान होने देते हैं, शक्तिशाली बनने देते हैं। क्या अब परमेश्वर के वचन को सुनना जरा। yeshu mashi वचन के रूप में आया। बोलना है जरा, yeshu mashi कैसे आया? अब अब्राहम को जो बरकत परमेश्वर ने प्रतिज्ञा दिया, आज सब कुछ वचन में दे दिया परमेश्वर ने। तो आज ये वचन जब हमारे निकट आता है, वचन जब वचन जब हमारे सामने आता है, तो उसे हम विश्वास के द्वारा जब ग्रहण करते हैं, तो वो प्रतिज्ञा जो हमारे लिए अब्राहम ने की है वो मसीह यीशु में हमारे लिए पूरा होता है। आपको कितने लोगों को बात समझ में आ रही है? परमेश्वर कभी झूठ नहीं बोलता। परमेश्वर जो प्रतिज्ञा किया है वो अब हमारे लिए क्या करेगा? मसीह यीशु में क्या करता है? पूरा होगा। कैसे पूरा होगा? पड़ोसी से बोलिए, कैसे पूरा होगा? इसका त-, कैसे हमें अब्राहम की आशीष मिलेगी? कैसे प्रतिज्ञा हमारे लिए पूरा होगा? चलिए, प्रश्न के बाद उत्तर प्रभु आपको देगा। कैसे प्रतिज्ञा पूरी होगी, आइए हम उसे वचन के अनुसार सीखकर आशीष पाएं। हालेलुया। चलिए वहां पर हम देखेंगे प्रभु के वचन को। धन्यवाद यीशु, कहिए धन्यवाद यीशु।
हम्म, गलातियों अध्याय 6 वचन 9, कैसे हमें आशीष मिलेगा, ध्यान से सुनना है। क्या आप उस आशीष के भागदान बनना चाहते हैं? तो ध्यानपूर्वक सुनना है। जो सुनोगे वही आपके जीवन में उतरता है। गलातियों 6 और उसका 9 आयत, हम भले काम करने में हियाब ना छोड़ें, क्योंकि यदि हम ढीले ना हों तो ठीक समय पर कटनी काटेंगे। आमीन। ऊंचा और आशीष आपको। आज प्रभु आपके, आज आप प्रभु के सामने जब आप बैठे हैं तो हमने कहा कि आपके लिए प्रतिज्ञा किया गया है। कौन सा प्रतिज्ञा? जो yeshu mashi पर विश्वास करेगा वो अब्राहम की आशीषों में भागदान बनेगा। सारी चीजें मसीह में दे दी गई हैं। अब्राहम को जो प्रतिज्ञा दिया गया था वो सारी, सारा मटेरियल, सारी ताकत, सारा वैभव, सारा खजाना किसके अंदर दे दिया गया है? yeshu mashi के अंदर। आमीन। अब yeshu mashi के अंदर दे दिया गया है तो yeshu mashi है क्या? कोई बताए? वेरी गुड, yeshu mashi वचन है। क्या है? इसका मतलब कि जो प्रतिज्ञा दे दी गया वो प्रतिज्ञा हमारे लिए कब पूरी होगा? जब हम परमेश्वर के पुत्र yeshu mashi का, पिता का वचन अपने अंदर क्या करेंगे? हाँ? जब वचन पूरा करेंगे तो हम किसके आशीष, हम किस प्रतिज्ञा के भागदान बनेंगे? वो प्रतिज्ञा जो परमेश्वर ने हमारे आपके लिए किया है। किससे किया था? अब्राहम के साथ। वो प्रतिज्ञा हमारे आपके जीवन में पूरा होगा।
चर्च की सभी प्रार्थनाओं को और परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग सुनने के लिए और अपडेट्स को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि जब भी लाइव प्रार्थना हो तो सबसे पहले आप देख सकें।